नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नमक के अचूक उपायों के बारे में, जिन्हें आप नया साल आने से पहले ही कर लें, ताकि आपका आने वाला नया साल खूब खुशियों से भरा रहे और इस नए साल पर माँ लक्ष्मी आप पर खूब मेहरबान रहें। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बस कुछ ही दिन बचे हैं पुराने साल के, बहुत जल्द हम सभी नए साल में प्रवेश करने वाले हैं। हर इंसान चाहता है कि आने वाला नया साल उसके लिए कुछ अच्छा लेकर आए, बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए। जो दुख दर्द हमने पिछले साल महसूस किए हैं वो इस वर्ष हमें ना मिले, इसलिए हमें अपना नया साल बेहतर बनाने के लिए कुछ नमक के उपाय कर लेने चाहिए ताकि हमारा आने वाला नया साल अच्छा और शानदार हो। तो इसके लिए आपको नमक के ये टोटके ज़रूर अपनाने चाहिए। दोस्तों, नमक का जीवन में बहुत उपयोग है। यदि खाने में नमक ज़्यादा हो जाए तो भी नुकसान, यदि कम हो जाए तो भी नुकसान पहुंचता है। नमक हमारी आयु भी बढ़ाता है और नमक हमारी आयु घटाता भी है। नमक का उपयोग करना बहुत कम लोग जानते हैं। नमक हमें बुरी नज़र से भी बचाता है। अगर किसी व्यक्ति को बुरी नज़र लग जाए तो एक चुटकी नमक लेकर तीन बार उनके ऊपर लेकर घुमा दें, फिर उस नमक को घर के बाहर फेंक दें। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्रमा और शुक्र का प्रतिनिधित्व माना जाता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध होता है। यह रोग और शोक का कारण बन जाता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के पात्र में ही रखने से ही यह बुरा असर नहीं देता है। नमक का गिरना भी अच्छा नहीं माना जाता है। नमक के गिरने से चंद्रमा और शुक्र दोनों ही कमजोर हो जाते हैं। दोस्तों, नमक को कभी भी किसी व्यक्ति को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं कि सीधे हाथ से नमक देने से इंसान से आपकी लड़ाई हो जाती है और नमक का पैकेट भी किसी को देने से बचना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि भोजन पकाते समय भोजन को चखे नहीं, उससे भोजन की पवित्रता नष्ट हो जाती है और दरिद्रता आती है। नमक कम हो जाए तो बाद में डाल दिया जाएगा। दरिद्रता को दूर करने के लिए सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर पोछा लगाते समय पानी में थोड़ा खड़ा नमक यानी समुद्री नमक मिला लेना चाहिए। इस उपाय से घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है, वातावरण की पवित्रता बढ़ती है। इससे लक्ष्मी प्राप्ति का मार्ग खुलेगा और घर में बरकत भी बनी रहेगी। अगर कुंडली में चंद्रमा कमजोर है तो साधारण नमक की जगह सेंधा नमक का इस्तेमाल करें, इससे चंद्रमा मजबूत होता है।
यदि मंगल कमजोर हो तो सामान्य नमक का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, बाथरूम के वास्तु दोष को दूर करने के लिए एक कांच की कटोरी में खड़ा नमक यानी समुद्री नमक भरें और इस कटोरी को बाथरूम में रखें। इस उपाय से भी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो सकती है। हर माह कटोरी का नमक बदल लें, पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। दोस्तों, घर में कुछ वास्तु दोष ऐसे होते हैं जिन्हें हम ठीक नहीं कर सकते हैं या बदल नहीं सकते हैं, फिर उसे लेकर हमारे मन में भय बना रहता है। ऐसे में आप अपने दोनों हाथों से साबुत नमक भरकर कुछ देर रखें और फिर वाश बेसिन में डालकर पानी से बहा दें। ध्यान रखें, नमक इधर उधर ना फेंकें। दोस्तों, धन प्राप्ति के लिए नमक को कांच के पात्र में रखें और उसमें चार पांच लौंग भी डाल दें। इससे धन की आवक शुरू होने लगेगी और घर में बरकत बनी रहेगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।